subscribe कीजिए Saral Gharelu Nuskhe चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Saral Gharelu Nuskhe में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपने गले के दर्द व सूजन से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों गले में दर्द व सूजन का होना इस बात का संकेत देती है कि आपको सर्दी लगने वाली है। गले पर ज़्यादा दबाव पड़ने के कारण सूजन आ जाती है और फिर इसी सूजन आने की वजह से गले में दर्द होने लगता है, जो कि बहुत ही दर्दनाक होता है। कुछ भी खाने पीने व थूक निगलने से भी गले में पीड़ादायक दर्द होता है। अगर इसका इलाज शुरुआत में ही ना करवाया जाए तो आगे इसकी वजह से और भी परेशानी हो सकती है। दोस्तों गले के दर्द व सूजन में गर्म चीज़ों का सेवन करने पर आराम मिलता है। दोस्तों अगर आपको इस समस्या से छुटकारा पाना है तो आप एक गिलास गर्म दूध लीजिए। अब इसमें करीब आधा चम्मच हल्दी पाउडर मिलाकर इसे अच्छे से मिक्स कर लें। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे मैंने गर्म दूध ले लिया है, आपको गर्म दूध ले लेना है। अब दोस्तों आपको इसमें मिला लेना है आधा चम्मच हल्दी पाउडर। जी हाँ दोस्तों, आपको आधा चम्मच हल्दी पाउडर इसमें मिला लेना है। तो दोस्तों ये मैं आधा चम्मच इसमें हल्दी पाउडर मिला लेता हूँ इस तरीके से। दोस्तों मिलाने के बाद दोस्तों आप इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। ऐसे आप इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद दोस्तों आपको इसे गर्म-गर्म फूंक फूंक कर सुबह शाम पीना है। दोस्तों अगर आपको गले में दर्द व सूजन की वजह से कुछ खाने पीने में परेशानी हो रही है तो इस नुस्खे के सेवन से आपको जल्द ही इस समस्या से छुटकारा मिल जाएगा। साथ ही गले के दर्द व सूजन में भी लाभ होगा, क्योंकि दोस्तों दूध के सेवन से आवश्यक पोषण मिल जाता है और हल्दी में दर्दनाशक गुण होते हैं। साथ ही हल्दी का सेवन संक्रमण को फैलने व बैक्टीरिया को दूर करने में भी काफ़ी मददगार होता है। इसलिए दोस्तों अगर आप गले के दर्द और सूजन से परेशान हैं तो इस नुस्खे का प्रयोग ज़रूर करिए। चलिए दोस्तों अब मैं आपको आज की टिप्स भी बता देता हूँ। एक गिलास गर्म पानी में एक चम्मच अदरक का रस, एक चम्मच नींबू का रस व एक चम्मच शहद मिलाकर गरारा करने से भी गले के सूजन और दर्द में आराम मिलता है। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को अभी subscribe कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए रोज़ाना ऐसे ही नए-नए घरेलू नुस्खे लेकर के आता रहता हूं। तो दोस्तों मिलता हूं मैं आपसे कल एक और नए घरेलू नुस्खे के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।